हुआ आज वेले कुझा में तार के इस वीडियो टूटियरियल में आज हम सीखेंगे डिस्प्लेडे बुक शॉटकट्स की इं टैली तैली के अंदर डिस्प्लेडे बुक के अंदर किस तरीक इसे shortcuts की use की जाती है और इन shortcuts की का क्या use है तो आए दोस्तों हम देखते हैं टैली के अंदर display daybook में shortcuts की का use सबसे बहले हम लोग entries को देखने के लिए display के अंदर ही जाते हैं daybook के अंदर ही जाते हैं सबसे बहले आता है यहाँ पर F2 F2 से आप particular जिस date की entry देखना चाहते हैं उस date की entries को आप यहाँ देख सकते हैं तो F2 जो था हमारा यह shortcut की होता है किसी particular date की entries को देखने के लिए इसके बाद होता है alt F2 alt F2 से आप किसी भी period wise entries देख सकते हैं that suppose जिसे एक चार से लेके एक तिस पांच तक की मुझे सारी entry यहां देखनी है तो आप देखें यह 4th month and 5th month पूरा आ चुका इस तरीके से हम PCB period wise या पूरे year की entries को हम लोग एक साथ देख सकते हैं अल्टर F2 से तो इसके बाद हम लोग चलते हैं आगे इसके बाद आप देखेंगे यहां पर होता है सारी display debug entries अल्ट F1 अल्ट F1 से आप किसी भी entry को detailed में देख सकते हैं उसके अंदर के पूरी entries को उसके अंदर यूज किये विए दूसरे accounts को भी आप easy way में या से देख सकते हैं और अल्टर F1 से ही आप इसको वापस से close भी कर सकते हैं इसके बाद आता है alt x let's suppose third entry पर मैंने alt x किया है इस तरीक से देखेंगे कि वह entry हमारे इसमें से delete हो चुकी है लेकिन वह entry वहाँ पर cancelled में दिखाई दिती ह्यांवा को दिखाई देगी जिससे आपको पता रहता है कि आपने इतनी entries को यहाँ पर cancel किया हुआ है आप इंट्री में जाते भी हैं तो आपको कुछ भी नहीं दिखाई देता है क्योंकि वह इंट्री महां से चैंसल हो चुकी है मतलब परमाने डिलीट न करते वह आप चैंसल मितलब यह बताना चाहते हैं कि हमने कैंसल करके इतनी इंट्री को रखा है तो आप अल्ट एक्स से कैंसल कर सकते हैं अब इसके आज फर्स्ट इंट्री है पच्छिस जार रुपए की मेरे पास दो इंट्रियां एक जैसी तो में यह यह इंट्री को रिपीट करने की ज़रूत नहीं है ऐसी के लिए मैं 25,000 की इंट्री यहां पर भी दिखा रहा है 25,000 की इंट्री यहां पर भी दिखा रहा है यह जो देख रहे हैं आप यह 25,000 देन यह 25,000 तो इस तरीक से आल्ट टू से आप किसी भी इंट्री की डुप्लिकेट इंट्री कर सकते हैं इसके बाद दोस्तों इंट्री होती है आल डी आल्ट डी से आप किसी भी इंट्री को पर्मानेंट डिलीट कर सकते हैं तो देखिए जो इंट्री में della Cancel कि तहींWe Jahren ऑल्ट डी जो हता है उसके लिए ह TVs के लिए है इसके बाद होता है यहीं से अगर मुझे डारेक्ट वाउचर इंट्री में जाने हैं पर आपके लिए 2 शॉटकट किए या तो आप Alt I Elise कर सकते हैं यह से लिल टेंटरी में सकते हैं इसके बा luôn ग्याइन आइप और इंट्री में dus जा सकते हैं इसके बाद उतर रिमूँ जिसे बहुत सारी इंट्रियों हो जाती ही तो मुझे temporary तेम्परेरी इंदेसन देखिए मैं इंट्रीज को रिमूँ करते जाते हैं मैं लगे टैम्परेरी है अल्ट आर से आपकी बहुत सारे यू प्रेस कर दिया तो सारी entries को एक ही बार में आप restore कर सकते हैं आई कर सकते हैं तो यह था दोस्तों इसके बाद देखेंगे हम F space particular मुझे कुछ entries को select करना है तो इस तरीके से मैं space entries को select कर सकता हूं यह था हमारा particular regular space मतलब किसी एक एक करके entries को select करना एक होता है control space control space shortcut किए select all की आप एक साथ सारी entries को एक साथ select कर सकते हैं तो यह थी दोस्तों display day book की shortcut की जिनको मैंने आपको बताया है आपने आशा करता हूँ आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा इस तरीके से आप master बन सकते हैं टाली के अंदर इसी तरीके से देखते रहें वीडियो उस टुटोरियोल से मेरी का टाली अकाउंटिंग वीडियो से सीखते रहें इसके लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें शेयर करें थांक यू पर वाचिंग करें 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 करें